अब हम देखते हैं प्रायद्वीपीय भारत की नदी जो जिसका जो अपवाह है वो पश्चिम की तरफ है और भ्रंश घाटी से होकर बहती है। इसके पहले हमने ये चर्चा की नर्मदा नदी पर। अब दूसरी नदी जो है जिसका ढाल पश्चिम की तरफ होने के कारण ये पश्चिम की तरफ प्रवाहित होकर अरब सागर में गिरती है और वो है तापी नदी। तो तापी नदी बेसिन के बारे में यदि हम देखें, ताप्ती नदी की जो उत्पत्ति है वो मध्य प्रदेश राज्य के बैतूल जिले के सतपुड़ा रेंज में, ये सतपुड़ा रेंज वहाँ पर मुल्ताई नामक स्थान है बैतूल जिले में, वहाँ पर सतपुड़ा श्रेणी से इसकी उत्पत्ति होती है। और अपनी उत्पत्ति स्थान से लेकर जहाँ वो ज्वारनद मुंह बनाती है, जहाँ पर वो अरब सागर से मिलती है, वहाँ तक इसकी कुल लंबाई जो है वो 724 किलोमीटर है। और तापी नदी का कुल अपवाह क्षेत्र, मतलब तापी नदी और उसके साथ उसकी सहायक नदियाँ, जो छोटी बड़ी सहायक नदियाँ मिलती है, इन सबको मिलाकर जो उसका कुल अपवाह क्षेत्र है या जल ग्रहण क्षेत्र हम कहें, वो पैंसठ हज़ार एक सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और ये कुल जो जल ग्रहण क्षेत्र है इसका 79% जो हिस्सा है, उन्यासी प्रतिशत जो भाग है वो महाराष्ट्र में पड़ता है। मतलब हम ये कहें कि ताप्ती नदी का जो मेजर पार्ट है वो महाराष्ट्र राज्य से होकर प्रवाहित होता है। इसके बाद पंद्रह प्रतिशत जो है वो मध्य प्रदेश में पड़ता है और छः प्रतिशत जो है वो गुजरात में। मतलब तापी नदी का जो अपवाह है वो भारत में तीन राज्यों से होकर गुजरता है, मेजर पार्ट महाराष्ट्र, गुजरात और मध्य प्रदेश। और ये जो नदी है, जैसे नर्मदा नदी विंध्याचल और सतपुड़ा के मध्य भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती थी, ठीक उसी प्रकार तापी नदी भी जो है वो नर्मदा नदी के समानांतर प्रवाहित होती है एक भ्रंश घाटी से। और वो भ्रंश घाटी कौन सी है? सतपुड़ा श्रेणी और अजंता पहाड़ियों के बीच में एक भ्रंश घाटी है। इसी भ्रंश घाटी से होकर ये नदी जो है वो प्रवाहित होती है। और आ, अंत में जो अपना जल है ये खंभात की खाड़ी में गिराती है। और इसमें मुख्य बात यह है कि जिस प्रकार नर्मदा नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती, ये एस्चुरी का निर्माण करती है, ठीक इसी प्रकार तापी नदी भी डेल्टा का निर्माण नहीं करती, एस्चुरी का निर्माण करती है। क्योंकि एक तो हम समानांतर तो नर्मदा नदी के समानांतर ये प्रवाहित होती है, लेकिन इस मानचित्र से भी आप देख पा रहे हैं कि इसकी लंबाई जो है वो नर्मदा नदी से छोटी है, लेकिन फिर भी उत्पत्ति स्थान से लेकर जहाँ पर वो समुद्र से मिलने वाली होती है तब तक एक लंबाई तो कम ही है और बहुत भ्रंश घाटी से होकर, एक सक्रिय क्षेत्र से होकर ये प्रवाहित होती हुई सीधे जाकर खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। तो वो क्षेत्र उसे नहीं मिल पाता कि वो नदी का ज, नदी का जो जल है वो फैलकर अवसादों का जमाव कर पाए। और इसी कारण से ये नदियाँ जो हैं वो डेल्टा का निर्माण ना करके एस्चुरी का जो है निर्माण करती है। और ये सीधे प्रवाहित होती हुई जाती है और समुद्र में मतलब खंभात की खाड़ी में विलीन हो जाती है। तापी नदी के मुहाने पर ही सूरत नगर जो है वो स्थित है। इसकी प्रमुख सहायक नदी तापी की पूर्वा नदी है। इस नदी पर जो है दो प्रमुख परियोजनाएँ संचालित की जा रही हैं। एक तो काकरा है और दूसरी परियोजना जो है वो उकाई परियोजना। और इन दो परि, परियोजनाओं के माध्यम से ही ताप्ती नदी का जो जल है वो विभिन्न उपयोग में लिया जाता है। अब ये हो गई तापी नदी की बात। अब इसके बाद हम देखते हैं गोदावरी बेसिन। गोदावरी नदी बेसिन जो है ये भी गोदावरी नदी इसमें मुख्य नदी होती है और इसके अलावा इसकी अन्य सहायक नदियाँ जो है जो इसमें आकर मिलती हैं। अब हम देखते हैं गोदावरी नदी की उत्पत्ति कहाँ पर से होती है। इसके पहले गोदावरी नदी बेसिन की यदि हम बात करें, उसके पहले मैं आपको बता दूँ कि प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ हम पढ़ रहे हैं और उसमें हमने भी नर्मदा और ताप्ती नदी का जो है वो अध्ययन किया और इन दोनों नदियों की विशेषता ये थी कि ये पश्चिमी आ, हम कहें प्रायद्वीपीय पठार में मध्यवर्ती उच्च भूमि से इनकी उत्पत्ति होती है और ये चूँकि इसका ढाल पश्चिम की तरफ है इसलिए ये नदियाँ बंगाल की खाड़ी में मतलब पूर्व की तरफ अपना जल लेकर प्रवाहित नहीं होती, ये पश्चिम की तरफ जो है वो प्रवाहित होती हैं और खंभात की खाड़ी में अपना जल गिराती हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रायद्वीपीय भारत की ये दो नदियाँ ही हैं जो पश्चिम की तरफ प्रवाहित होती हैं, इसके अलावा और अनेक नदियाँ हैं। जैसे यदि हम बात कर लें, माही है, साबरमती है, लूनी, लूनी तो राजस्थान से ही इसकी उत्पत्ति होती है और राजस्थान में ही वो विलीन हो जाती है, समुद्र तक की अपनी यात्रा जो है वो पूरी नहीं कर पाती। इसके अलावा भी हम देखेंगे तो गोवा की जो प्रमुख नदी है जुआरी, मांडवी, केरल में आ जाएं तो भरत पूजा है, वहाँ केरल की जो प्रमुख नदी है। इसके अलावा पेरियार है और कर्नाटक में भी हम देखें तो शरावती, नेत्रवती, ये ऐसी और भी बहुत सारी नदियां हैं। इसमें कुछ बड़ी नदियां भी हैं, लेकिन और जो नदियां हैं वो छोटी-छोटी नदियां हैं। तो इनका महत्व, महत्व तो इनका भी बराबर है, लेकिन हम इन्हीं दो मुख्य नदियों नर्मदा और ताप्ती नदी के संबंध में अध्ययन करें, हमने अध्ययन किया है। लेकिन आपको ये बात बताना ज़रूरी है कि अगर हम कह रहे हैं कि ये दो नदियाँ जो पश्चिम की तरफ प्रवाहित होती हैं प्रायद्वीपीय भारत की, तो आपको ये ना लगे कि सिर्फ ये दो नदियाँ ही हैं जो प्रायद्वीपीय भारत में पश्चिम की तरफ प्रवाहित होती हैं। इनके अलावा भी बहुत सारी नदियां हैं जो जिनका नाम अभी मैंने लिया, और आप मानचित्र भर, मानचित्र पर भी इसका बहुत अच्छी तरह से अवलोकन कीजिएगा, जो कि ये पूरी नदियां जो हैं वो पूर्व की तरफ प्रवाहित ना होकर पश्चिम की तरफ प्रवाहित होती हैं और अरब सागर में अपना जल गिराती हैं। लेकिन दो महत्वपूर्ण नदियों की हमने बात की यहाँ, या फिर पूरी चर्चा की कि उनकी उत्पत्ति कहाँ से होती है, उनमें कौन सी परियोजनाएं संचालित हैं, कौन-कौन से राज्य से वो प्रवाहित होती है, हाँ, इस प्रकार की बातें। अब हम ये जो बात कर रहे हैं गोदावरी नदी, गोदावरी नदी के बाद हम चर्चा करेंगे कृष्णा नदी, कावेरी नदी, महानदी। तो ये जो नदियां हैं ये पश्चिमी घाट से लगभग इनकी जो उत्पत्ति है, महानदी को यदि हम छोड़ दें तो पश्चिमी घाट से ये इन नदियों की उत्पत्ति होती है। और चूंकि पश्चिमी घाट का ढाल जो है वो पूर्व की तरफ है, पश्चिम घाट का पूर्वी ढाल की हम बात करें तो ये पूर्व की तरफ से इनकी उत्पत्ति होती है, पश्चिमी घाट के पूर्वी हिस्से से। तो ये नदियां पूर्व की तरफ जो है प्रवाहित होती हुई बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती हैं। और हमने नर्मदा और ताप्ती नदी के विषय में देखा कि वो एस्चुरी का निर्माण करती हैं, लेकिन ये जो नदियां हैं ये डेल्टा का निर्माण करती हैं, क्योंकि ये जो ढाल है वो क्रमशः मंद होता हुआ अंत में अपने अंतिम मुहाने के पास ये पहुंचता है और एक बड़े क्षेत्र में फैल जाता है और अवसादों का जमाव करती हैं ये नदियां, और जिससे डेल्टा का निर्माण होता है। तो आइए हम एक एक करके चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं गोदावरी नदी बेसिन। गोदावरी नदी जो है इसकी उत्पत्ति पश्चिमी घाट में ही महाराष्ट्र के नासिक जिले के पास त्रयंबक पहाड़ी से होती है और ये नदी भी यहाँ से उत्पत्ति होकर बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती है। इस नदी की कुल लंबाई की यदि हम बात करें तो 1405 किलोमीटर है। ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। बच्चों, अब यहाँ पर मैं आपको एक बात और रिवाइज करा दूं। जब हमने नर्मदा नदी के विषय में पढ़ा था तो हमने उसमें भी देखा था कि ये प्रायद्वीपीय भारत की बड़ी नदी, तो आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा कि गोदावरी नदी है या नर्मदा नदी। तो यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर देना चाहूँगी कि जब हमने नर्मदा नदी के विषय में पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था प्रायद्वीपीय भारत की पश्चिम की तरफ प्रवाहित होने वाली नदियों में वो नदियां प्रायद्वीपीय भारत में अभी हम जो देखेंगे वो सारी नदियां पूर्व की तरफ प्रवाहित होंगी, लेकिन जो पश्चिम की तरफ जितनी भी नदियां प्रायद्वीपीय भारत की प्रवाहित होती हैं और अरब सागर में गिरती हैं, उन नदियों में सबसे लंबी नदी जो थी वो नर्मदा नदी है। लेकिन जब हम पूरे प्रायद्वीपीय भारत में बात करें तो उसमें सबसे लंबी नदी जो है वो गोदावरी नदी है और इसका जल ग्रहण क्षेत्र जो है वो तीन लाख तेरह हजार आठ सौ बारह वर्ग किलोमीटर है। और ये जितना भी इसका जल ग्रहण क्षेत्र है वो आ, ये पूरे जल ग्रहण या जल अपवाह क्षेत्र का भी अलग-अलग राज्यों में ये फैला हुआ है, जिसमें से हम देखेंगे 48.6% जो है वो महाराष्ट्र में है, 18.8% तेलंगाना में, 16.9% जो है वो छत्तीसगढ़ में और 10% जो है मध्य प्रदेश में, 5.7% जो है ओडिशा में और 4.5% आंध्र प्रदेश और 1.4% जो है वो कर्नाटक में। बच्चों, अभी आ, मैंने कहा कि छत्तीसगढ़ से भी आ, इस नदी का अपवाह है, तो आपको ध्यान में आना चाहिए कि हमारे भारत, आ, हमारे छत्तीसगढ़ के आ, दक्षिणी भाग का या दक्षिणी हिस्से का जो प्रमुख अपवाह तंत्र इंद्रावती नदी बेसिन या इंद्रावती अपवाह तंत्र जिसे हम कहते हैं, तो इंद्रावती नदी जो है वो गोदावरी की प्रमुख सहायक नदी है, जिसके माध्यम से हम कह रहे हैं कि वो पूरा अपवाह क्षेत्र हमारे छत्तीसगढ़ के अंतर्गत भी आता है। अब गोदावरी नदी की जो प्रमुख सहायक नदियों की हम बात करें तो हम इसमें देखेंगे उत्तर की ओर से मिलने वाली जो इसकी सहायक नदियां हैं वो इंद्रावती है, प्राणहिता है, पूर्णा, दूधना, वेनगंगा और पेनगंगा, ये उत्तर की तरफ से मिलने वाली प्रमुख सहायक नदियां। अब जब हम दक्षिण की तरफ बात करें या दक्षिणी हिस्से में, तो हम देखेंगे दक्षिणी सहायक नदियों में सबसे प्रमुख जो नदी है वो मंजीरा नदी, जो दक्षिण की तरफ से आकर गोदावरी नदी में मिलती है। इसका जो निचला हिस्सा है गोदावरी नदी का, जो निचला हिस्सा, निचला हिस्सा मतलब जो उसका डेल्टा तरफ वाला हिस्सा है वो बाढ़ग्रस्त क्षेत्र होता है, मतलब अक्सर इसमें इसे बाढ़ का सामना करना पड़ता है। और इसी भाग में जो नदी का यही भाग जो है वो नाव्य योग्य है, नाव्य चलाने के योग्य है। और इसके साथ ही हम देखेंगे कि इस नदी पर अनेक जल विद्युत परियोजनाओं का भी निर्माण किया गया है। बच्चों, जो इसकी लंबाई हम कहें और उम्र, एज जो है, मतलब उत्पत्ति, कब इसकी उत्पत्ति हुई थी तब से लेकर आप अभी तक यदि हम बात करें, मतलब ये नदी अपनी किस अवस्था में पहुंची है। ऐसे तो प्रायद्वीपीय भारत की सभी नदियां हमने देखा था कि अपनी मैच्योर स्टेज में पहुंच गई है, आधार तल को प्राप्त कर चुकी हैं। तो लंबाई के आधार पर, मतलब इसकी जो लेंथ है और आकार, मतलब जो इसका जितना जल ग्रहण क्षेत्र है, इन सब के कारण जो है या इन सब के आधार पर गोदावरी नदी को दक्षिण की गंगा या बूढ़ी गंगा के नाम से जाना जाता है। और इस बात को आप इस मानचित्र पर बहुत अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे कि महाराष्ट्र के नासिक के पास से इसकी उत्पत्ति हो रही है इस नदी की, और जहाँ पर ये बंगाल की खाड़ी में अपना जल विसर्जित करती है, वहाँ से पूरी पूरे सफ़र के दौरान हम देख रहे हैं कि कितनी ही सहायक नदियाँ इससे मिलती है और इस सहायक नदियों के माध्यम से एक बड़ा जो अपवाह क्षेत्र, एक बेसिन जो है ये निर्मित करता है गोदावरी नदी। तो इसी के कारण हम इसे दक्षिण की गंगा के नाम से इसे उपमा या संज्ञा जो है वो प्रदान करते हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हमारे भारत का जो उत्तरी हिस्सा है या उत्तर का पूरा मैदान जो है उसमें सर्वाधिक जो भागिता सहभागिता जो है वो गंगा नदी की है। गंगा नदी को भी हम यहाँ पर देखते हैं ऊपर की तरफ कि ये लंबाई के साथ साथ भारत में प्रवाहित होने वाली नदी है ना, जो गंगा सबसे लंबी नदी, और इसके साथ ही ये मुख्य नदी के साथ उसकी जितनी भी सहायक नदियां मिलती हैं, ये सब मिलकर एक बड़ा जो अपवाह क्षेत्र या जल ग्रहण जल ग्रहण क्षेत्र या बेसिन को ये निर्मित करती है। तो इसी आधार पर इस नदी को दक्षिण की गंगा या बूढ़ी गंगा की संज्ञा प्रदान की जाती है। अब गोदावरी नदी के बाद हम बात करते हैं महानदी बेसिन। बच्चों, महानदी बेसिन से या महानदी से आप बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे, और यदि मैं आपको प्रश्न पूछूं कि महानदी की उत्पत्ति कहाँ से होती है, हालांकि मैं इसका उत्तर आपको दूंगी, लेकिन मन में आप विचार कीजिए और अपने मानचित्र पर भी ढूंढिए कि आपके छत्तीसगढ़ के मानचित्र में महानदी की उत्पत्ति किस जिले से और कहाँ पर से हो रही है। तो आइए हम बात करते हैं, महानदी जो है वो छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले के सिहावा पहाड़ी से इसकी उत्पत्ति होती है, और ये नदी भी जो है वो डेल्टा बनाती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इस नदी का अपवाह क्षेत्र एक तो मुख्य भाग छत्तीसगढ़ में भी पड़ता है और इसके साथ साथ ये ओडिशा राज्य में भी प्रवाहित होती है। पहले महानदी जो है प्रवाहित होती हुई छत्तीसगढ़ से प्रवाहित होती है और संबलपुर में ओडिशा राज्य में ये प्रवेश करती है, और इसके बाद फिर आगे बढ़ती है, उड़ीसा राज्य में ही प्रवाहित होती हुई ये कटक के बाद, कटक के समीप ही ये डेल्टा बनाती हुई बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। यदि हम इस नदी की कुल लंबाई की बात करें तो इस नदी की जो कुल लंबाई है वो आठ सौ इक्यावन किलोमीटर है। कुल लंबाई मतलब जहाँ पर से इसकी उत्पत्ति हो रही है वहाँ से लेकर इसके मुहाने, मतलब जहाँ पर ये समुद्र में अपना जल विसर्जित करती है। लेकिन छत्तीसगढ़ में देखें कि छत्तीसगढ़ में कितनी लंबाई है इसकी, तो जितने जिलों से ये होकर गुजरती है, उत्पत्ति से लेकर जितने जिलों जहाँ पर वो उड़ीसा की सीमा से लगती है उसके पहले तक छत्तीसगढ़ में इस नदी की कुल लंबाई जो है वो दो सौ छियासी किलोमीटर है। इस नदी का जो कुल जल प्रवाह क्षेत्र, जल ग्रहण क्षेत्र की यदि हम बात करें तो हम देखते हैं एक लाख इकतालीस हजार पाँच सौ नवासी वर्ग किलोमीटर इसका कुल अपवाह क्षेत्र है। इस नदी को प्राचीन ग्रंथों में भी हम जो है इस नदी का वर्णन सुनते हैं। तो प्राचीन समय से ही, चाहे वो रामायण काल हो या महाभारत कालीन हो, सतयुग हो, ये सबसे हम इसका वर्णन सुनते आ रहे हैं और हमारे धार्मिक ग्रंथों में ये इसका वर्णन मिलता है। तो इसके प्राचीन नाम जो हैं, जो अभी महानदी कलयुग में ये प्रचलित है और इसके पहले जो प्राचीन समय में इस नदी को चित्रोत्पला, कनक नंदिनी, कनक नंदिनी, महानंदा और नीलोत्पला आदि नामों से भी जाना जाता था। महानदी जो है वो हमारे छत्तीसगढ़ की जीवन रेखा हम कह सकते हैं या जीवनदायिनी नदी है। और क्यों? आप देख पा रहे हैं इस मानचित्र पर छत्तीसगढ़ का जो पूरा मध्य क्षेत्र है, या हम जिसको हम जिसे महानदी बेसिन या छत्तीसगढ़ का मैदान कहते हैं, ये छत्तीसगढ़ का मैदान ही जो है मध्यवर्ती मैदान, ये महानदी और उसके सहायक नदियों के द्वारा, उनके द्वारा लाए गए अवसाद के जमाव से ही निर्मित है। तो चूंकि ये पूरा बेसिन वाला क्षेत्र है, जलोढ़ मिट्टियों का जमाव है यहाँ पर, तो इसी कारण से ये आ, पूरे छत्तीसगढ़ में एक उपजाऊ मिट्टी का क्षेत्र है, उपजाऊ मैदान है और जहाँ पर कि धान की खेती पूरे छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ के मैदानी क्षेत्र में जो है धान की खेती बहुत अच्छी मात्रा में होती है, एक अच्छी उपज जो है यहाँ पर होती है। और वो इसी कारण से महानदी इसके लिए जो है एक हम कह सकते हैं कि इसीलिए हम इसे जीवनदायिनी कह रहे हैं, क्योंकि ये पूरे उपजाऊ मैदान का निर्माण ही महानदी और उसकी सहायक नदियों के द्वारा किया गया है। और इस इतनी मात्रा में जो है वो धान का उत्पादन होता है। इसी इसी कारण से प्राचीन समय से ही हम देखेंगे कि इस महानदी बेसिन को या छत्तीसगढ़ के मैदान को धान का कटोरा के नाम से पुकारा जाता है। अब हम देखते हैं कि छत्तीसगढ़ जो है, छत्तीसगढ़ में इस नदी पर अनेक परियोजनाएं जो हैं वो संचालित की जा रही हैं और जिसके माध्यम से इन परियोजनाओं के संचालन के माध्यम से ही महानदी का जो जल है वो विभिन्न उपयोग में लाया जाता है, चाहे हम सिंचाई की बात करें या जल विद्युत उत्पादन के संदर्भ में अलग-अलग उपयोग में लिया जाता है। जिसमें प्रमुख परियोजना जो है वो रविशंकर सागर परियोजना, जिसे हम गंगरेल बांध या गंगरेल डैम भी कहते हैं, इसी को अब रविशंकर सागर परियोजना के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा भी हम देखेंगे रुद्री पिकअप वियर है, सिकासार परियोजना है और मोंगरा बैराज परियोजना, ऐसी बहुत सारी परियोजनाएँ जो हैं हाँ वो इस महानदी पर संचालित हैं और जिसके माध्यम से अभी हमने कहा ना कि सिंचाई के लिए या उत्पादन के लिए या इसी के माध्यम से यहाँ पर मत्स्य पालन का भी विकास जो है वो किया गया है। इस नदी की अवस्थिति के ही कारण हम देखेंगे कि अधिकांश जो उद्योग हैं उनका विकास भी इस पर निर्भर है। हमें मालूम है कि जहाँ कहीं भी उद्योग संचालित होता है तो हाँ उस उद्योग के लिए जल की आवश्यकता बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो जहाँ पर भी जल के सोर्स होंगे तो कृषि के साथ-साथ उद्योगों का भी विकास जो है वो क्षेत्र करता है। फिर हम देखते हैं कि इसके जो तट पर स्थित नगरों के विषय में हम बात कर ले कि कौन-कौन से नगर जो हैं वो महानदी के तट पर पड़ते हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए धमतरी है, धमतरी जहाँ से इस नदी की उत्पत्ति ही हो रही है। इसके बाद कांकेर है, बलौदा बाजार है, महासमुंद, रायपुर, जांजगीर चांपा, रायगढ़ और गरियाबंद, ये सभी नगर जो हैं ये महानदी के तट पर स्थित हैं। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में महानदी के तट पर अनेक धार्मिक महत्व के और पर्यटन के जो केंद्र हैं वो विकसित अवस्था में मिलते हैं, जिसमें आपका है सिरपुर है, खरौद है, चंपारण, शिवरी नारायण, चंद्रपुर और राजिम। राजिम जिसे हम छत्तीसगढ़ का प्रयाग भी कहते हैं। तो ये महानदी, पैरी और सोंढूर तीन नदियों का संगम जो है यहाँ राजिम में होता है, जिसके कारण हम इसे राजिम का प्रयाग, जिसे, जिसके कारण हम इसे छत्तीसगढ़ का प्रयाग कहते हैं। तो ये प्रमुख धार्मिक और पर्यटन केंद्र इस नदी के तट पर विकसित हुए हैं। अब हम इसकी कुछ सहायक नदियों की बात कर लें तो हम देखेंगे कि उत्तर में जो मिलने वाली सहायक नदियां हैं शिवनाथ, केलो, ईब, हसदेव, बोरई और मांड, ये प्रमुख नदियां जो उत्तर की तरफ से महानदी में मिलती हैं। और दक्षिण की तरफ से मिलने वाली सहायक नदियों में जोंक है, दूध, पैरी, सोंढूर, सूखा और लात, ये दक्षिण की ओर से मिलने वाली प्रमुख सहायक नदियां हैं। तो बच्चों, हमने महानदी पर एक विस्तृत चर्चा कर ली, क्योंकि ये हमारे, इसकी जो उत्पत्ति हमारे छत्तीसगढ़ से हो रही है, तो हमको जानना अति आवश्यक है कि कौन-कौन से केंद्र यहाँ पर विकसित अवस्था में हुए हैं और इस नदी का छत्तीसगढ़ के लिए क्या महत्व है। अब इसके बाद हम देखते हैं तीसरी प्रमुख नदी प्रायद्वीपीय भारत की, वो है कृष्णा नदी बेसिन।
कृष्णा नदी बेसिन की भी जो उत्पत्ति है वो पश्चिमी घाट से ही होती है और पश्चिमी घाट में स्थित महाराष्ट्र का जो महाबलेश्वर है, यहाँ से ये नदी ओरिजिनेट होती है। और इसकी जो कुल लंबाई की हम बात करें तो कृष्णा नदी की कुल लंबाई 1401 किलोमीटर 1401 किलोमीटर है। इसका जो कुल अपवाह क्षेत्र है वो दो लाख उनसठ हजार वर्ग किलोमीटर। अब ये कुल अपवाह क्षेत्र जो है वो किन किन राज्यों से होकर प्रवाहित होता है, तो इसमें हम देखेंगे इसका कुल अपवाह क्षेत्र का 27% जो है वो महाराष्ट्र में, 40% जो है कर्नाटक में, 29% तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में। तो ये मुख्य रूप से तीन राज्यों से होकर प्रवाहित हो रहा है, कर्नाटक, तेलंगाना और महाराष्ट्र। इसमें भी लगभग 50% मतलब इस नदी का आधा हिस्सा जो है वो कर्नाटक में प्रवाहित होता है। इस नदी पर जो है अनेक परियोजनाएं, बहुउद्देशीय परियोजनाएं संचालित की जा रही हैं। प्रमुख सहायक नदियों की यदि हम बात करें तो तुंगभद्रा और भीमा इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं कृष्णा नदी की, और अन्य नदियां जो हैं वो कोयना है, वर्णा, पंचगंगा, मूसी, दूधगंगा, घाट प्रभा, मालप्रभा, ये अन्य प्रमुख सहायक नदियां हैं। तुंगभद्रा की जो प्रमुख सहायक नदियां दो हमने बात की थी, भीमा और तुंगभद्रा, कृष्णा नदी की प्रमुख सहायक। इसमें भी तुंगभद्रा की एक प्रमुख सहायक नदी है जिसका नाम है हगरी, हगरी नदी, और इसे एक अन्य नाम वेदावती के नाम से भी जाना जाता है। और इस वेदावती नदी पर जो है एक जल विद्युत परियोजनाओं, जल विद्युत, बहुत सारी जल विद्युत परियोजनाएं जो है इस नदी पर संचालित की जा रही हैं, या हम ये कह सकते हैं कि जल विद्युत परियोजनाओं की दृष्टि से ये वेदवती नदी जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। और कृष्णा नदी अंत में महाबलेश्वर से तो इसकी उत्पत्ति हो रही है, यहाँ से ये प्रवाहित होती हुई इन तीन राज्यों में, अभी हमने बताया था ना, कर्नाटक है, महाराष्ट्र और तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, इन सभी राज्यों से ये प्रवाहित होती हुई अंत में डेल्टा बनाती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। अब एक अन्य महत्वपूर्ण नदी प्रायद्वीपीय भारत की कावेरी नदी। कावेरी नदी जो है ये भी बहुत महत्वपूर्ण नदी है प्रायद्वीपीय भारत में प्रवाहित होने वाली। आइए हम कावेरी नदी बेसिन पर चर्चा करते हैं। इसकी जो उत्पत्ति है वो कर्नाटक जिले से होती है, कर्नाटक राज्य से होती है, और कर्नाटक में कुर्ग जिला और कुर्ग जिले के पास ब्रह्मगिरी पहाड़ी है, वहाँ से इसकी कावेरी नदी की उत्पत्ति होती है। इसकी कुल लंबाई जो है कावेरी नदी की वो 800 किलोमीटर है।
अपवाह क्षेत्र जो है वो इक्यासी हज़ार एक सौ पचपन वर्ग किलोमीटर और ये कुल अपवाह क्षेत्र का 56 परसेंट जो है वो तमिलनाडु में और 41 परसेंट कर्नाटक में और थ्री परसेंट जो है वो केरल में प्रवाहित होता है। ये नदी भी जो है वो तीन राज्यों से होकर प्रवाहित हो रही है, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल। अब आ, हम ये देखें कि इसके दाएँ और बाएँ तट से कौन-कौन सी सहायक नदियाँ जो है वो आकर मिलती हैं। तो यदि हम दाएँ तट की बात करें तो लक्ष्मण तीर्थ, काबिनी, सुवर्णवती, भवानी और अमरावती, ये दाएँ तट की जो है प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। अब बाएँ तट की बात करेंगे तो हेरगी, हेमावती, लोकापावनी, शिमसा और अक्रामती, ये जो है वो बाएँ तट वाली बाएँ ओर की प्रमुख सहायक नदियाँ हैं कावेरी नदी की। इस नदी पर हम कह सकते हैं कि एक बड़ा जलप्रपात जो भारत का दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात है, शिव समुद्रम जलप्रपात, इसी नदी पर निर्माण किया गया है। एक बहुउद्देशीय परियोजना है जिसके माध्यम से जल विद्युत, सिंचाई आदि के लिए उद्देश्य से यहाँ पर परियोजना का निर्माण किया गया है। इसके प्रवाह क्षेत्र को एक तो सबसे महत्वपूर्ण बात, कावेरी नदी को दक्षिण भारत की दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है और इसका जो कुल अपवाह क्षेत्र है उसे rice bowl of South India भी कहा जाता है। इसके नाम से ये प्रचलित है क्योंकि इसके इस पूरे अपवाह क्षेत्र में, जैसे हमने देखा था ना महानदी बेसिन को धान का कटोरा, छत्तीसगढ़ का वो धान का कटोरा था, तो ठीक उसी प्रकार ये rice bowl of South India मतलब दक्षिण भारत के चावल का कटोरा, इसके, इसका जो कुल अपवाह क्षेत्र है, जल ग्रहण क्षेत्र है, वो पूरा जो क्षेत्र है वो चावल के उत्पादन के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। और इसमें एक सबसे महत्वपूर्ण बात, हमने भी पहले थोड़ी देर पहले चर्चा की थी कि जो हिमालयी नदियां हैं वो सदावाहिनी होती है, मतलब वर्ष भर उनमें जल रहता है, और प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां हैं वो मौसमी नदियां होती हैं, मतलब ये नदियां जो हैं वो ग्रीष्मकाल में इनका जल सूख जाता है। लेकिन कावेरी नदी पूरे प्रायद्वीपीय भारत में प्रवाहित होने वाली ऐसी नदी है जिसमें वर्ष भर जल रहता है। और वो किस कारण से? क्योंकि आ, हम देखते हैं कि जो दक्षिण पश्चिम मानसून आता है तो कर्नाटक में इसका सर्वाधिक प्रभाव रहता है और इसकी उत्पत्ति ही हम देख रहे हैं कि कर्नाटक के कुर्ग जिले से है। तो आ, बारिश के मौसम में या दक्षिण पश्चिम मानसून के समय जो इसका उत्तरी हिस्सा है, उत्तरी जल ग्रहण क्षेत्र है, ऊपरी जल ग्रहण क्षेत्र, उसे दक्षिण पश्चिम मानसून से जल की मात्रा प्राप्त होती है और जो उसका निचला जल ग्रहण क्षेत्र है कावेरी नदी का, उसे उत्तर पूर्वी मानसून से जल की प्राप्ति होती है। उत्तर पूर्वी मानसून या लौटते हुए मानसून से हमें पता है कि तमिलनाडु के जितने भी पहाड़ी इलाके हैं, तटीय इलाके हैं, वहाँ पर वर्षा होती है। तो इसका निचला जल ग्रहण क्षेत्र जो है वो उत्तर पूर्वी मानसून से जल प्राप्त करता है। तो इस प्रकार से कावेरी नदी एक ऐसी नदी है प्रायद्वीपीय भारत की जो वर्ष भर जिसमें जल जो है बना रहता है, जल की आपूर्ति होती है।